Chirag Paswan और तेजस्वी यादव में जब फ़ोन से बातचीत हुई तो बिहार के राजनीति नहीं, देश में पूरा खलबली मच गया। जो BJP के बड़े नेताओं थे, चिराग पासवान को फिर से एक बार दिल्ली बुलाए और BJP के शीर्ष नेतृत्व में चिराग पासवान की इस तेजस्वी यादव से बातचीत को लेकर कई वार्तालाप हुई। बता दें कि जेपी नड्डा जब चिराग पासवान के साथ पटना पहुँचे और चिराग पासवान को उन्होंने रिक्वेस्ट करके नीतीश कुमार के शपथ ग्रहण समारोह में आमंत्रित किए, बुलाए, अपने साथ ले गए तो कहीं ना कहीं चिराग पासवान की पार्टी में भी बातचीत का दौर जारी हुआ, क्योंकि चिराग पासवान नीतीश कुमार के खिलाफ बयान देते हैं, नीतीश कुमार के राजनीतिक सबसे बड़े दुश्मन है। और चिराग पासवान की पार्टी में इसके बाद कुछ दिन पहले की ही तस्वीर है कि हाजीपुर में चिराग पासवान अपना जनशक्ति प्रदर्शन किए थे। तो बिहार में जिस तरीके से चिराग पासवान की पॉपुलैरिटी बढ़ती जा रही है, ये लोजपा के नेताओं के द्वारा इसकी बातचीत की गई, अपने में डिस्कस किया गया कि लोजपा का जनादेश बड़ा है पहले से, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के द्वारा चिराग पासवान को कम सीट देकर सिमटाने की बात चल रही थी। लेकिन चिराग पासवान से जब गृह मंत्री अमित शाह जी से बातचीत हुई तो वार्तालाप में बता दें कि चिराग पासवान और तेजस्वी यादव के फिर जब फ़ोन से बातचीत हुई तो भारतीय जनता पार्टी के खेमा में खलबली मच गई। बता दें कि चिराग पासवान और तेजस्वी यादव के जो बातचीत हुई तो लोकसभा चुनाव में तेजस्वी यादव और चिराग पासवान एक मंच पर चुनाव लड़ने की बात चल रही थी। जिस तरीके से नीतीश कुमार के सबसे बड़े राजनीतिक दुश्मन चिराग पासवान को माना जाता है और हैं भी, क्योंकि चिराग पासवान ने नीतीश कुमार का विरोध करके ही अपना बिहार में जनादेश बड़ा किया है। तो इस वक्त में चिराग पासवान अगर नीतीश कुमार के साथ जाते हैं तो चिराग पासवान की पॉपुलैरिटी गिर जाएगी। तो इसीलिए चिराग पासवान की पार्टी में भी बातचीत हुई और चिराग पासवान की जब बातचीत हुई पार्टी में तो इसके बाद Chirag Paswan Tejashwi Yadav से बात की गई और भारतीय जनता पार्टी के खेमा में खलबली मच गई। तो एक बार फिर से चिराग पासवान को जेपी नड्डा और अमित शाह बुलाए हैं दिल्ली में। बैठकों का दौर जारी है। कुछ दिन में बहुत जल्द ही निर्णय आने वाला है कि चिराग पासवान अपना रुख किधर मोड़ते हैं, क्या होगा चिराग पासवान का लोकसभा चुनाव में। तो अभी के लिए इतना ही। मैं अक्षय पासवान और आप देख रहे हैं एल बिहारी चैनल। अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, जय बिहार।